गाइस, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे, इसका नाम है Sports Hub. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे India vs Qatar का मैच जो कि हुआ था कल। तो बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों कल के मैच में कतर ने हमें थ्री जीरो से हरा दिया और कल के हमारे परफॉर्मेंस को अगर मुझे एक लाइन में डिस्क्राइब करना हो तो हमारा परफॉर्मेंस एवरेज परफॉर्मेंस था। हमने एकदम बुरा भी नहीं खेला जहाँ पर कतर ने हमको सिक्स नील या फिर सेवन नील पेल दिया हो, या फिर हमने बहुत अच्छा भी नहीं खेला जहाँ पर हमने कतर को ऑलमोस्ट अपसेट कर दिया। तो हमारा परफॉर्मेंस एक एवरेज परफॉर्मेंस था। शुरू से बात करते बात करते हैं लाइनअप के साथ। तो लाइनअप में मेजर चेंजेस थे, जैसे कि अमरिंदर को स्टार्ट दिया गया था। अब जो अमरिंदर को स्टार्ट देने का रीज़न मुझे लगता है कि अमरिंदर ऑलरेडी उड़ीसा में खेलते हैं तो उन, तो वहाँ पे उनको एक एडवांटेज हो सकता है, इस हिसाब से उनको मौका दिया होगा। लेकिन ये कहीं ना कहीं डिसीजन बैकफायर कर गया। साथ ही में दोस्तों लेफ्ट बैक पर सुभाषिस बोस थे, igorstimac जो बैकलाइन में एक्सपीरियंस के साथ जाना जाते थे, उन्होंने सुभाषिस बोस को चुना। साथ ही में सहल अब्दुल समद की जगह अनिरुद्ध थापा को जगह दी गई, जहां पर वो हमें एक एक्स्ट्रा डिफेंसिव सपोर्ट प्रोवाइड करेंगे। और जो हमारे विंगर्स थे वो छांगते और उदंता थे, साथ ही में Sunil Chhetri sir forward as a number nine. अब दोस्तों जैसे ही मैच स्टार्ट होता है, मैच के स्टार्टिंग से ही हम जो अंडर प्रेशर लग रहे थे और इसका भी जगह रीज़न मुझे लगता है वो है पेस और इंटेंसिटी। जिस पेस और इंटेंसिटी के साथ कतर उतरी थी उसको हम जो है मैच नहीं कर पाए। अब दोस्तों इससे पहले हमने जो है लेबनान, कुवैत, इराक इन टीम्स के खिलाफ खेला है, लेकिन दोस्तों उनकी पेस और इंटेंसिटी और कतर की पेस और इंटेंसिटी इसमें जो काफ़ी बड़ा अंतर है। और ये जो डिफरेंस हम कल के मैच में देख पा रहे थे और उस पेस को हम मैच नहीं कर पा रहे थे और वो इसी के वजह से दोस्तों हम अंडर प्रेशर लग रहे थे। और इस अंडर प्रेशर में हमने जो फोर्थ मिनट पर कॉर्नर कंसीड कर लिया और उस कॉर्नर में दोस्तों बॉक्स के अंदर एक, एक चाउस क्रिएट हुआ प्लेयर्स के तरफ से और वहाँ पर जो है कतर ने उसका फ़ायदा उठाकर गोल मार दिया। दोस्तों इस गोल के बाद दोस्तों जो है दस से बीस मिनट कतर ने हमको जो डोमिनेट किया और पहले तीस मिनट में ही जो है कतर गेम को किल कर देती अगर वो वहाँ पर क्लिनिकल होती। हमारा बिल्ड फ्रॉम the back हो नहीं पा रहा था क्योंकि जो प्रेसिंग काफ़ी हाई थी और उस प्रेसिंग को जो हम ब्रेक नहीं कर पा रहे थे दोस्तों। लेकिन दोस्तों जैसे थर्टी मिनट के बाद कतर ने अपना जो गेम का टेम्पो जो स्लो कर दिया, उसके बाद जो हम कंफर्टेबल हो गए और कुछ अटैक बनाए, जिसके, जिसमें दो बढ़िया मौके थे फर्स्ट हाफ के, जहां पर हम जो इक्वलाइजर मार सकते थे। पहला मौका था अपुया के पास, जहां पे सूर्य थापा और जो सुरेश सिंह के बीच एक बढ़िया पासेस का सीक्वेंस बना और वहां पर जो अपुया के लिए मौका बना, जहां पे अपुया ने एक लेट रन डाला था बॉक्स के अंदर और एज ऑफ द बॉक्स था उनके पास मौका, लेकिन जो उन्होंने स्काई कर दिया। उसके बाद दोस्तों जो सबसे एक गोल्डन मौका था मुझे लगता है इस मैच का, मैच का रुख हमारे तरफ ला देता, जहाँ पर sunilchhetri सर की एक प्रेसिंग, वहाँ पे तारीफ करने की sunilchhetri सर की एक इंटेंस प्रेसिंग की वजह से वो मौका हमें मिला, जहाँ पर जो है डिफेंडर ने जो है गलती कर दी, sunilchhetri सर ने थापा को बॉल डाल दी और Thapa almost one we one में आ गए थे गोलकीपर के साथ, लेकिन जो उन्होंने आउटसाइड ऑफ द फुट जो शॉट लिया और जो है वहाँ पर जो है शॉट मिस कर दिया।
अगर थापा वहाँ पर गोल मार देते तो जो गेम का रुख बदल देता, क्योंकि कतर को जो फिर से अपने टैक्टिस चेंज करने पड़ते। और हाफ टाइम में अगर हम वन वन के साथ जाते तो हमारे पास एक मौका था सेकंड हाफ में कुछ पॉइंट्स अर्न करने का। और सेकंड हाफ की स्टार्ट हमने जैसे फर्स्ट हाफ की स्टार्ट की थी वैसे ही करते। स्टार्टिंग के मिनट से हम अंडर प्रेशर लग रहे थे, फिर बॉक्स के अंदर एक चांस क्रिएट हुआ और फिर कतर ने सेकंड गोल मार दिया। और उसके बाद यही था कि मैच ऑलमोस्ट हमारे हाथों से चला गया था, क्योंकि यहाँ से मैच निकलना यानी कि हमें जो एक मिरेकल वाला परफॉर्मेंस ही बचा सकता था दोस्तों। उसके बाद दोस्तों सब्सटीट्यूशन हुए, जहाँ पर एक सहल अब्दुल समद के पास एक बढ़िया मौका था सेकेंड हाफ में, जहाँ पर वो थोड़ा कामली फिनिश कर सकते थे, थोड़ा और टाइम ले सकते थे, लेकिन उन्होंने फर्स्ट टाइम फिनिश करने की सोची और एक और चांस जो है हमने गंवा दिया। और उसके बाद यही था कि जो एंड के मोमेंट में आते आते कतर ने तीसरा गोल मार दिया और जो विक्ट्री जो है अपने हाथों में सील कर दी दोस्तों। और इसके बाद यही था कि बहुत सारे मिस पासेस हो रहे थे, अटैक प्रॉपर बन नहीं रहे थे, कतर कंफर्टेबली जो है अटैक बना रहे थे और हमारे डिफेंस को जो कॉजेस ला रहे थे। उसके बाद दोस्तों अगर देखें एंड के मोमेंट पे महेश और ईशान पंडिता को एक मौका मिला था, लेकिन दोनों के बीच मिसअंडरस्टैंडिंग और फिर हमने एक और चांस गंवा दिया। तो आपको सी बात है कतर के खिलाफ हमें बहुत सारे मौके तो मिल, नहीं मिलेंगे, तीन तीन से चार मौके मिलेंगे, उसमें हमें क्लिनिकल होना होगा और जो चांस को फिनिश करना होगा। और कल के मैच में हमारे फिनिशिंग बहुत ज़्यादा लैक कर गए, वरना जो है एटलीस्ट हम एक गोल तो मार ही देते। वही दोस्तों अगर बात करें हमारे परफॉर्मेंस की, तो जैसे कि मैंने कहा कि जो हमारा एक एवरेज परफॉर्मेंस था, बहुत बुरा भी नहीं, जहाँ पर कतर ने हमको जो है सिक्स नील सेवन नील पेला हो और हमने जो है बहुत अच्छा भी नहीं किया। अगर हाँ कुछ मोमेंट आए थे हमारे पास, उस मोमेंट को अगर हम वहाँ पे गोल मार देते तो शायद हमारा जो परफॉर्मेंस था वो बेहतर हो सकता था और जो रिजल्ट था वो भी बेहतर हो सकता था। लेकिन दोस्तों हमारा जो है कैंपेन ख़त्म नहीं है, अभी चार मैचेस बाकी है, इसमें से दो हमें घर पर खेलना है, एक कतर के घर पर खेलना है। इन चार में से तीन मैच जीतते और कतर के खिलाफ एटलीस्ट हम ड्रॉ निकल पाते हैं दोस्तों, तो जो हमारा थर्ड राउंड की जो स्पॉट है वो ऑलमोस्ट फिक्स हो जाएगी दोस्तों। तो दोस्तों ये था complete review India versus Qatar match का। आपके क्या थॉट्स आप मुझे Comment सेक्शन में बता सकते हैं दोस्तों। साथ ही में दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये वीडियो पहुँच सके, Share कीजिए। साथ ही में दोस्तों मुझे साथ ही मेरे चैनल को Subscribe कीजिए ताकि जो हमारे सब्सक्राइबर्स ऐसे ही बढ़ते रहे। तो मिलता है मैं आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care, tata, bye bye.